काम करो ऐसा कि पहचान बन जाए, हर कदम चलो ऐसे कि निशान बन जाए। ये ज़िंदगी तो सब काट लेते हैं, ज़िंदगी ऐसे जियो कि मिसाल बन जाए। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 5 फरवरी और स्टार्ट करते हैं आज करेन्ट अफेयर्स। उससे पहले दोस्तों चैनल को Subscribe नहीं किया, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स वीडियोस मिलता रहे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें सभी दोस्तों के साथ जितने भी आपके फ्रेंड्स तैयारी करें ताकि उनके भी हेल्प हो सके। वीडियो को लास्ट तक देखिए दोस्तों, हर एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं ये, ठीक है। और चलिए तो फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं, ध्यान से जरूर देखिए। पहला क्वेश्चन है हमारा, लेह और लद्दाख क्षेत्र में पहले केंद्रीय विश्वविद्यालय का नाम क्या है? दोस्तों पहली सेंट्रल यूनिवर्सिटी बनाई गई है लेह और लद्दाख में, इसका नाम है लद्दाख यूनिवर्सिटी यानी लद्दाख विश्वविद्यालय। देखिए दोस्तों मोदी जी ने जम्मू कश्मीर के लद्दाख क्षेत्र में पहले यूनिवर्सिटी की आधारशिला रखी है। आपको बता दें कि लद्दाख यूनिवर्सिटी में, इसमें लद्दाख में यूनिवर्सिटी ऑफ लद्दाख की आधारशिला रखी, जो कि क्षेत्र की पहली यूनिवर्सिटी होगी, ठीक है। लेह लद्दाख में पहले सेंट्रल यूनिवर्सिटी का नाम क्या है, क्या होगा? लद्दाख यूनिवर्सिटी, लद्दाख विश्वविद्यालय। हमारा अगला क्वेश्चन है, किसे केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी CBI, central bureau of investigation, ठीक है, CBI central bureau of investigation का नया निदेशक डायरेक्टर बनाया गया है। तो नए डायरेक्टर नियुक्त किए गए हैं दोस्तों ऋषि कुमार शुक्ला। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप याद रखेंगे, ठीक है। ऋषि कुमार शुक्ला ये काफ़ी चर्चित भी थे, ठीक है, सीबीआई। तो देश की सबसे बड़ी जांच एजेंसी है ये केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी सीबीआई का नया डायरेक्टर बना दिया गया है ऋषि कुमार शुक्ला को, ठीक है, इनको जिम्मेदारी दी गई है। तो आप याद रखेंगे ऋषि कुमार शुक्ला बन गया नए सीबीआई निदेशक। ये आपके आगामी एग्जाम्स में ऐसे क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के तहत किसान को सालाना कितनी नकद सहायता उपलब्ध होगी? तो यह होगा दोस्तों सिक्स थाउजेंड रुपीज़, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों वित्त मंत्री पीयूष गोयल ने 2019-20 का अंतरिम बजट पेश करते हुए मोदी जी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के नाम से एक नई योजना के तहत छोटे किसानों को तीन किस्तों में सालाना छः हज़ार रुपये की नकद सहायता देने का ऐलान किया है, ठीक है। आपको बता दें कि योजना से सरकारी खजाने पर सालाना पचहत्तर हज़ार करोड़ रुपए का वार्षिक बोझ पड़ेगा और यह सहायता दो हेक्टेयर से कम जोत वाले किसानों को उपलब्ध होगी, ठीक है, दो हेक्टेयर से कम जोत वाले किसानों को उपलब्ध होगी, ठीक है। तो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के तहत किसान को सालाना कितनी नकद सहायता उपलब्ध होगी? सिक्स थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। चलिए दोस्तों वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए। इस वीडियो का टारगेट लाइक से आज का पंद्रह हज़ार का। प्लीज़ आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करता है, हौसला बढ़ाता है, तो फटाफट वीडियो को लाइक, अपना सपोर्ट और प्यार जरूर दिखाएं। हमारा अगला क्वेश्चन है, नया आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय राज्य के किस शहर में बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा दोस्तों अमरावती में, ठीक है। आंध्र को आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट का जो आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट कहाँ पे होगा? अमरावती में, ठीक है। आंध्र प्रदेश का नया जो दोस्तों उच्च न्यायालय अमरावती में बनाया जाएगा। न्यायमूर्ति रमेश रंगनाथन नए उच्च न्यायालय के प्रमुख होंगे, ठीक है, रमेश रंगनाथन। फिलहाल वह उत्तराखंड हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं और नए उच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश के अलावा पंद्रह न्यायाधीश होंगे, ठीक है। मुख्य न्यायाधीश के अलावा फिफ्टीन अलग न्यायाधीश होंगे, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा, आंध्र प्रदेश का न्यू हाई कोर्ट आंध्र प्रदेश में कहाँ बनाया जाएगा? अमरावती में।
क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, उस व्यक्ति का नाम क्या है जिसने एक फरवरी को संघ लोक सेवा आयोग यानी UPSC, union public service commission के सदस्य के तौर पर शपथ ली है, यूपीएससी के सदस्य के तौर पर। राजीव नयन चौबे, ठीक है, ऑप्शन सी। राजीव नयन चौबे को एक फरवरी को संघ लोक सेवा यानी यूपीएससी के सदस्य के रूप में पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई गई। आयोग के जो अध्यक्ष है दोस्तों यूपीएससी के अरविंद सक्सेना, उन्होंने शपथ दिलाई है। तो यूपीएससी के चेयरमैन कौन है वर्तमान में? यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के चेयरमैन है अरविंद सक्सेना और नए सदस्य राजीव नयन चौबे, ठीक है। चलिए, इसका मुख्यालय है यूपीएससी कहाँ पे? दिल्ली में है। दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर किया करें आप लोग अपने जितने भी स्टडी ग्रुप हैं व्हाट्सएप, फेसबुक, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, the Oxford India Gandhi essential writings नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों the Oxford India Gandhi essential writings नामक पुस्तक के लेखक हैं गोपाल कृष्ण गांधी, ठीक है, ऑप्शन बी, ठीक है, गोपाल कृष्ण गांधी द्वारा लिखित है the Oxford India Gandhi essential writings. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फटाफट। कौन सा देश तेरहवें अंतर्राष्ट्रीय तेल एवं गैस सम्मेलन और प्रदर्शनी पेट्रोटेक 2019 की मेजबानी करेगा? तो ये करेगा इंडिया, अपना भारत, ठीक है। तेरहवें अंतर्राष्ट्रीय तेल और गैस सम्मेलन और प्रदर्शनी पेट्रोटेक 2019 का आयोजन पेट्रोलियम पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय भारत सरकार के तत्वावधान में 10 से 12 फरवरी 2019 को किया जाएगा। देखिए दोस्तों, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री द्वारा साझेदार देशों के पंचानवे से ज़्यादा ऊर्जा मंत्रियों को इस सम्मेलन में भाग लेने के लिए इन्वाइट किया गया है, ठीक है, आमंत्रित किया गया है। तो ये तेरहवें अंतर्राष्ट्रीय तेल और गैस सम्मेलन प्रदर्शनी पेट्रोटेक की मेजबानी अपना इंडिया भारत करेगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, किसने हाल ही में ऑस्ट्रेलियन ओपन 2019 में पुरुष एकल का खिताब जीता है? तो पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है दोस्तों? नोवाक जोकोविच, ठीक है, ये आप याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ऑस्ट्रेलियन ओपन में पुरुष एकल वर्ग का खिताब किसने जीत लिया? नोवाक जोकोविच, विश्व के नंबर एक खिलाड़ी हैं, ठीक है। और इन्होंने एक तरफा मैच में राफेल नडाल को हराया है और वो इसी के साथ सात बार ऑस्ट्रेलियन ओपन खिताब जीतने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी बन गए हैं, ठीक है। तो नोवाक जोकोविच ने जीत लिया है ऑस्ट्रेलियन ओपन पुरुष एकल वर्ग, ठीक है, ऑप्शन ए किसको हराया है? राफेल नडाल को। अगला क्वेश्चन है हमारा, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2019 में महिला एकल वर्ग में किसने खिताब जीता है? तो ये दोनों क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप याद रखेंगे। ये जापान की नाओमी ओसाका, ठीक है, ऑप्शन ए। इन्होंने चेक गणराज्य की पेत्रा क्वितोवा को तीन सेटों में रोमांचक मुकाबले में हरा दिया है और ऑस्ट्रेलियन ओपन महिला एकल खिताब जीत लिया। और आपको बता दें कि वो दुनिया की नंबर एक खिलाड़ी भी बन गई हैं इसी के साथ, ठीक है। तो जापान की नाओमी ओसाका ऑस्ट्रेलियन ओपन महिला एकल वर्ग खिताब जीता है। और पुरुषों को किसने जीत लिया है? पुरुषों का ऑस्ट्रेलियन ओपन नोवाक जोकोविच। दोनों क्वेश्चन आप बिल्कुल याद रखेंगे, रट लीजिए, आगामी एग्जाम्स में जरूर देखने को मिलेगा। क्वेश्चन नंबर टेंथ है, प्रधानमंत्री मोदी जी ने हाल ही में किस राज्य में भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन की एकीकृत रिफाइनरी विस्तार परियोजना को राष्ट्र को समर्पित किया है? केरल, ठीक है, ऑप्शन सी, ठीक है। सत्ताईस जनवरी को केरल में भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन की एकीकृत रिफाइनरी विस्तार परियोजना राष्ट्र को समर्पित किया मोदी जी ने, ठीक है। हमारा अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2019 में भारत रत्न के लिए किसके नाम की घोषणा नहीं की गई है? तो इनमें से शफाउल्ला खान को नहीं दिया जाएगा, बाकी नानाजी देशमुख, प्रणब मुखर्जी, भूपेन हजारिका जी को भारत रत्न की देने की घोषणा की गई है, ठीक है। तो आप याद रखेंगे ये, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा। भारत की सबसे तेज चलने वाली रेलगाड़ी ट्रेन एट्टीन का नाम बदलकर क्या रखे जाने की घोषणा की गई है? तो ट्रेन एट्टीन का नया नाम हो जाएगा दोस्तों वंदे भारत एक्सप्रेस, ठीक है, ऑप्शन ए। देश में ही निर्मित है ट्रेन एट्टीन का नाम वंदे भारत एक्सप्रेस होगा। रेल मंत्री पीयूष गोयल ने हाल ही में घोषणा की है। और ट्रेन एट्टीन में अलग से कोई इंजन नहीं है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन है। हाल ही में सीरिया और ईरान ने निम्न में से कितने समझौतों और ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किए हैं? इलेवन, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों, सीरिया और ईरान ने ग्यारह समझौतों और ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किए हैं, जिसमें आपसी सहयोग को मजबूत बनाने के उद्देश्य से दीर्घकालिक सामरिक रणनीतिक आर्थिक सहयोग समझौता शामिल है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है दोस्तों, किस देश के नाविक John Luke van den Heede ने उनतीस जनवरी को 212 दिन में बिना किसी अत्याधुनिक उपकरण की मदद से अकेले अपनी याट के जरिए समुद्र के रास्ते दुनिया का चक्कर लगाने की रेस जीत ली है? किस देश के हैं ये? तो ये हैं फ्रांस के, ठीक है, फ्रांस के फ्रेंच नाविक हैं John Luke van den Heede, John Luke van den Heede. उन्होंने 212 दिन में बिना किसी अत्याधुनिक उपकरण की मदद से अकेले अपनी याट के जरिए समुद्र के रास्ते दुनिया का चक्कर लगाने की रेस जीत ली है, ठीक है, ये फ्रांस के फ्रेंच। केंद्र सरकार ने सूखा प्रभावित इलाकों के लिए सहायता के तौर पर किस राज्य को अब तक का सबसे बड़ा 4714 यानी चार हज़ार सात सौ चौदह दशमलव दो आठ करोड़ रुपए देने का पैकेज दिया है? तो दिया दोस्तों महाराष्ट्र को, ठीक है, ऑप्शन सी। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, किस आयोग के कार्यवाहक अध्यक्ष पीसी मोहनन और सदस्य जेवी मीनाक्षी ने अपने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के, ठीक है, ऑप्शन बी। राष्ट्रीय राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के कार्यवाहक अध्यक्ष पीसी मोहनन और सदस्य जेवी मीनाक्षी ने अपने पद से अपने अपने पद से इन्होंने इस्तीफा दे दिया, ठीक है, राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग। भारत में कैद में रहे हाथियों के पहले सर्वे के अनुसार देश में कुल कितने हाथी कैद में हैं? दो हज़ार चार सौ चौवन, ठीक है, ऑप्शन डी 2454, ठीक है, तो आप याद रखेंगे। देखिए दोस्तों, भारत में कैद में रहे हाथियों के पहले सर्वे के अनुसार देश में कुल दो हज़ार चार सौ चौवन हाथी कैद में हैं, जिनमें से 58% असम में 905 और केरल में 518 और बतौर सर्वे दो हज़ार चार सौ चौवन हाथियों में से एक तिहाई गैरकानूनी रूप से निजी कैद में है, ठीक है, इसका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर। मैंने क्वेश्चन क्या पूछा था लास्ट वीडियो में, विश्व वेटलैंड्स दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था, इसका करेक्ट आंसर था दो फरवरी, ठीक है, दो फरवरी को मनाया जाता है विश्व वेटलैंड्स दिवस। अब देख लेते हैं दोस्तों आज का हमारा सवाल क्या है, किसे केंद्रीय जांच ब्यूरो सीबीआई के निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है?
तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका फटाफट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, साथ ही सीबीआई के बारे में काफ़ी डिटेल में लिखेंगे, ठीक है। अगर आपने चैनल को Subscribe नहीं किया प्लीज़ चैनल को Subscribe कर लें, वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक कर दें और इस वीडियो को शेयर करें, ठीक है। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।